आज की क्रिप्टो निउस के सुरवात मैं करना चाहूंगा बैंक ओफ अमेरिका की तरफ से आ रही है दोस्तो बहुत ही बड़ी निउस जो की पुरे क्रिप्टो मार्केट को हिला के रख सकती है बने रही है हमारे साथ क्योंकि बैंक ओफ अमेरिका है USA की दूसरी सबसे बात करें आज की दूसरी निउस की तो वो भी काफी जादा इंपॉर्टेंट होने वाली है दोस्तो क्योंकि निउस आ रही है USA और जपैन के बाइलेटरल डिजिटरल ट्रेड एग्रिमेंट को लेकर जहां पर इंक्लूड किया जा सकता है क्रिप्टो करेंसी को उसकी रिग लेकर आए हम आज आप सभी के लिए जरूर से वीडियो को टिल एंड वाच किजिएगा दोस्तों क्योंकि वीडियो के एंड में मैंने बिटकोईन की एक एक्स्क्लूसिव एनलाइसिस आप सभी को बताई है जिससे आपकी प्रॉफिट काफी जादा बढ़ने वाली और कोट हमारे साथ भी शेयर किजिए और जल्दी से दवा दीजिए सब्सक्राइब वले बटन को और बेल नोटिफिकेशन को जरूर से ओल पे सेट कर दीजिएगा क्योंकि हम आप सभी के लिए बहुत ही इमेजिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट बहुत ही इंपॉर्मेटिव क के आते रहते हैं साथ ही साथ अफ़ाइट टेलिग्राम ग्रूप को भी जरूर से ज्वाइन कर सकते हैं जहां पी हम आपको काफी एक्स्लूसिव न्यूस प्रोवाइड करते हैं जैसा कि आप स्क्रीन के ओपर देख सकते हैं जिससे कि आपकी प्रॉफिट 10 टाइमस तक मैक क्रिप्टो न्यूस की तरफ दोस्तों जो कि आ रही है सीधे सीधे नियॉक से दोस्तों जहां कि पैक्सोस नेम्ड एक ब्लॉक्चेन कंपणी में बैंक ओफ अमेरिका के साथ साथ तीन और बहुत ही बड़ी कंपणी जैसे कि कोईन बेस वेंचर्स फाउंडर्स फंड करी है दोस्तों जो की काफी बड़ी इंवेस्मेंट होती है और यहां पर बैंक आफ अमरिका का जो नेम है दोस्तों वह काफी क्रूसियल हो जाता है क्योंकि इस मुपमेंट पर जहां पर क्रिप्टो करेंसिस को लेके बहुत ज्यादा अलग सोचे वहां जब अमेरिका की द जहां Bitcoin to the moon तो जाते हुए हमें देखी रहा है दोस्तों बात करें हमारी दूसरी अप्रेट की तो यह उससे भी ज्यादा महत्पूर्ण न्यूज है दोस्तों क्योंकि न्यूज आ रही है सीधे सीधे अमेरिकन पॉलेसी ठिंक टैंक के तरफ से जो की रैंड कॉपरेशन उनका नाम है और उनके तरफ से बहुत इंपॉर्टन सजीशन दिया गया है जहां की बात होड़ी है यूनाइटेड इस्टेट एंड जेपैन के बीच जो बाइलेटरल डिजिटल ट्रेड एग्रिमेंट है उनमें क्रिप्टोकरेंसी को इंक्रूट किया जा सकता है ऐसी पॉलेसी बनाने की बात होड़ी है जहां पर एक इंपॉर्टन सेजिशन इनके तरफ से गॉवर्मेंट को दिया गया है अब इसके उपर गॉर्मेंट का क्या रियक्सन आता है वो तो पता नहीं है बट इनके से जो बी सेजेसन आती है वह ज़्यारत एकसेप्टेड होती है दोस्तों और यह काफि यह बढ़ ऑर गनाइजेसन ने बहुत ही बढ़ी कॉपरेसियं और इनके तरफ से ऐसा कहना एक बहुत ही इंपोर्टेंस मुद्दा वन जाता है दोस्तों और इसके चलते भी हमें क्रीप क्रिप्टो करेंगे तो आपको भी पता है कितना बड़ा पंप आ जाएगा लेट्स होप फॉर दा गूड सीधे बढ़ते हैं अपने तीसरे न्यूस की तरफ जो की काफी ज्यादा खास है यहां पर बात हो रही है जिमबावे की एक मुझिक प्रोडक्शन कंपणी ने अपने एंप्लॉय और सारे क्लाइंट को कह दिया है कि वह अब पेमेंट क्रिप्टो करेंशी बिटकोईन और इथेरियम के साथ कर सकते हैं जो की काफी बड़ी बात है दोस्तों क्योंकि आप देख रहें ओवर आल जो क् बड़ोग अपने क्लाइंट को कह रही है कि क्लाइंट को कर सकते हैं तो यह काफी बड़ी बात दोस्तों और यह हमें सीधे सीधे सिगनल दे रही है कि क्रिप् 시청 सक्कींस कैसे इंट्रेच जैसे वाइर भी लोड़ी है अगर आप अभी क्रिप्टोकरंसिस का जुड़े हुए है तो आपको भी पता है आप कहां पहुचने वाले दोस्तो जहां की फ्यूचर काफी ब्राइट होने वाला है बात करें अगर फोर्थ अपडेट की तो फोर्थ अपडेट कुछ जादा ही अमेजिंग है दोस्तो क्योंकि न्यूज आ रही है सीधे सीधे पेपाल के सीओ की तरफ से अब पेपाल जो की दुनिया की सबसे बड़ी पेमेंट जैंट्स में से एक है वो उतरने वाली है क्रिप क्रिप्टोकरंस को खरीद बेच पाएंगे जो की काफी बड़ी खवर है क्योंकि पेपाल जैसी कंपनी जब क्रिप्टोकरंसी मार्केट में उतरी गी तो आपको पता है मार्केट काफी ज्यादा पंप होगा क्योंकि पेपाल की अगर यूजर बेस की बात करें तो काफी बड़ी नजेर आ रही है उन्होंने कहा रहे हैं एक विक्ति ने ट्वीट किया था जिनके नीचे इलान मक्स ने ट्वीट करके बताया है कि जो टेसला की ओवराल क्रिप्टो होल्डिंग है वो इतनी ही है दोस्तों या फिर इसके क्लोज है तो यह काफी बड़ा मैसेज देती है क्योंकि टेसला जिसने की बिटकोईन पेमेंट एकसेप्ट करेणा बंद कर दिया था अगर उसके पास इतनी ज्यादा बिटकोईन में काफी ग्रीन फ्यूचर है काफी ब्राइट फ्यूचर है और जलदी हमें टेसला बिटकोईन एकसेप्ट करते हुए फिर से देखने को मिल सकता है और जिस दिन यह खवरा यहां पर कुछ मेजर पॉइंट में आपको बता देता हूं जिससे लोगों ने काफी इंपॉर्टेंट बैनिफिट्स और प्रॉफिट भी कमाया है अगर शॉट टर्ण में हम बिटकोईन की बात करें तो अभी बिटकोईन हमें 40,000 के करीब ट्रेड करता हूं जाकि बिटकोईन 40,000 के उपर सस्टेन नहीं कर पा रहा है बट यह काफी जादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि बिटकोईन 42,000 को ब्रेक करें क्योंकि अगर दोस् पोजिट डियरेक्शन की थोड़ी सी बात कर ले तो अगर बिटकोईन 37,000 डॉलर से नीची आके 36,500 के मार्ग को ब्रेक करता है तो फिर से हमी बीरिस्ट ट्रेंट डेकने को मिल सकता है तो एक ही रिकोमेंडेशन रहेगी अगर आप यहाँ पर ट्रेड कर रहे है दोस्तों तो जरूर से तगड़ी स्टाप लोस लेगा के ट्रेडिंग कीजिएगा याट सौल फो टुडेए न्यूज कैसा लगा जरूर से कॉमेंट स्रक्शन में कॉमेंट करके बतेएगा और चैनल को अगर सस्क्राइब नहीं किया तो जल्दी से सस्क्राइब वाले बटन पे प्ल अजय का अजय को जाएबर अन रियो